हेलो एंड वेलकम साथियों, स्वागत है आपका target For IQ में। मैं हूं सत्येंद्र। आज हम लोग बात करने वाले हैं जनरल साइंस को लेकर। बिहार सिविल जज का जो आप लोगों का एग्जाम लगा है उसमें कौन-कौन से टॉपिक आप लोग रिवीजन करें और कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो आप नहीं पढ़ें, ठीक है। तो चलिए उसमें विस्तृत हम जानकारी ले लेते हैं। जो भी इंग्लिश और हिंदी मीडियम के हैं तो प्लीज़ समझने की कोशिश करें और इन टॉपिक्स पे आप टिक करके किसी भी बुक से भी आप आसानी से इन्हें कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जनरल साइंस की मैंने भी वीडियोस बना रखी हैं, general line general science playlist में जाकर आप उन्हें भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप हमारा पब्लिक ग्रुप है टेलीग्राम पर, उसे ज्वाइन कर सकते हैं, तो उससे भी आप लोगों को काफ़ी बेनिफिट मिल जाएगा। वहाँ पर भी मैं नई नई अपडेट्स वगैरह शेयर करते रहता हूँ, ठीक है। देखिएगा सबसे पहले फिजिक्स की बात कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा मैं क्वेश्चन बोलूँगा, टॉपिक का नाम बोलूँगा और ये भी बता दूंगा किससे कितने कितने क्वेश्चंस लगेंगे, ठीक है। पहला इकाई और मात्रा का, यहाँ से आपको एक से दो क्वेश्चन लग, लगना ही लगना है। मापक यंत्र है, यहाँ से भी एक या दो, और जो पैमाना है यहाँ से भी एक क्वेश्चन यहाँ से मिल जाएगा, यानी एक एक क्वेश्चन इनसे लग जाएगा। और ये टोटल मिला के यहाँ से चार से चार से पाँच क्वेश्चन इसी पहली लाइन से लग जाएगा। आराम से इनको तैयार कर लेना, ठीक है। ये गति है, जितनी भी मोशंस हैं, यहाँ से आप लोगों को एक क्वेश्चन मिलने, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मिलना ही मिलना है, ठीक है। जो पदार्थ है उनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, गुण हैं, वो न्यूटन के नियम है, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा। लाइट है, हीट है, यानी प्रकाश उष्मा है, तो यहाँ से भी आपको एक एक क्वेश्चन मिलेगा। विद्युत धारा एवं चालकता है, ठीक है, यानी इलेक्ट्रिक करंट वगैरह जो होता है ये, ठीक है, और न्यूक्लियर न्यूक्लियर फिशन, न्यूक्लियर संलयन, ये सब चीज़ें, इलेक्ट्रॉन वगैरह, ठीक है। इसके बाद वैज्ञानिक आविष्कार और खोज, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको तो आप बिल्कुल भी छोड़े ना, मैं बता रहा हूँ आपको। ग्रेविटेशनल फोर्स वगैरह भी आता है। कंप्यूटर और सूचना प्रौद्योगिकी ये छोड़ देंगे, इसमें इतना नहीं आता है। यहाँ पर एक दो कीवर्ड्स या आपकी फुल फॉर्म्स वगैरह पूछ ली जाती हैं तो आप देख लेंगे। आपकी कोई सी भी बुक होती है जो पीछे विविध होता है ना, वहाँ पर ये मिल जाएगा आपको, ठीक है। इसके साथ साथ कुछ फिजिक्स के कुछ और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, मैं बता दे रहा हूँ, आप ध्यान से नोट कर लें उन्हें, जिसमें एक तो प्रेशर है, श्यानता वगैरह जिसको बोलते हैं, दाब है और श्यानता है, और इसके साथ साथ यहाँ पर एक टॉपिक है आपका पृष्ठ तनाव, ठीक है। तो ये सरफेस टेंशन जिसको बोलते हैं, वहाँ से भी एक दो क्वेश्चन लग जाता है। इसके लिए एक तो एक ये करें कि जो घटना चक्र है उसके प्रीवियस ईयर का जो पेपर है उसे निकाल दें, और अपने बिहार बी पी एस सी के टेन ईयर्स के पेपर आप एक बार जनरल साइंस वाला पार्सन पोर्शन पढ़ लें, बस वही एनफ है, ठीक है। इससे बाहर ये क्वेश्चन नहीं जाएंगे, ठीक है। अब अब बात कर लेते हैं भैया केमिस्ट्री की, तो रसायन विज्ञान की बात करें तो भैया जी यहाँ पे जो क्वेश्चन लगेंगे आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है परमाणु और अणु के बारे में आप लोग पढ़ लें। यहाँ पर यहाँ से क्वेश्चन लगने ही लगने हैं, ठीक है। इसकी संरचना, ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, यहाँ से बनेंगे। ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछेगा परमाणु में क्या क्या होता है, जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन किन से मिलकर बना है, इसकी खोज किसने करी है, ऐसे करके रदरफोर्ड वगैरह, चैडविक वगैरह, इनके नाम याद कर लेना, ठीक है। इसके बाद रासायनिक और भौतिक परिवर्तन, जैसे भाई रासायनिक भौतिक परिवर्तन आपने देखा होगा, जैसे सोलर सोल सेल है तो वो क्या करता है, जो प्रकाश, जो लाइट एनर्जी को लेकर वो प्रकाश की एनर्जी को लेकर और वो चेंज करता है लाइट में, करंट में, ठीक है। ऐसे करके आपको आपको ये करना है। जैसे बैटरी है तो वो क्या काम करती है, धातु उपधातु जितनी मेटल्स होती हैं, नॉन मेटल्स होती हैं, इनके बारे में, या मिक्स मेटल है इनके बारे में आप तैयार कर लें। खनिज है, एक्स है, मिनरल्स हैं और कार्बन है और उसके रूप। कार्बन से रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ को देखने को मिलेगा। जो टॉपिक है ना, ये सारे एक एक या दो दो नंबर आपको देके जाएंगे। हाइड्रोजन से उनसे संबंधित अम्ल है, क्षार और एसिड बेस लवण जो होते हैं इनसे भी, सक्रिय गैसें और हैलोजन, सल्फर, नाइट्रोजन, अल्कोहल। अच्छा, गैसों से रिलेटेड तीन से चार क्वेश्चन आप लोगों को मिलेंगे, मैं बता रहा हूँ, या नोट कर लें गैसों से। अब कुछ गैसों के नाम बता रहा हूँ, जैसे मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है, न्यू नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन है और मिथाइल मिथाइल आइसोसाइनाइड है, और इसके साथ साथ आपका एन टू और नाइट्रस ऑक्साइड है, या फिर ओजोन है, ओजोन परत दिवस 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 भी पूछ लेते हैं उसका, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्कोहल से संबंधित है, विस्फोटक पदार्थ, ईंधन, उर्वरक और खाद से रिलेटेड चीज़ें। यहाँ पर डेली बेसिस क्वेश्चंस भी आते हैं, तो एक घटना चक्र आप निकाल दें इसकी, तो आराम से बीस दिन में आप आराम से कर सकते हो जनरल साइंस, बहुत आराम से, ठीक है। रोज़ दस दस पेज भी अगर करोगे, क्योंकि एक पेज पे घटना चक्र की मुश्किल से पाँच या छः क्वेश्चन होते हैं, तो बस खाली वन लाइनर आपको पढ़ना है, या और वन लाइनर आप ज़्यादा से ज़्यादा कर लें। प्रीवियस ईयर के पेपर ज़रूर कर लें, मैं बता रहा हूँ आपको, ये यहाँ से नंबर लगने ही लगने हैं, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें भाई तो अब आता है बायोलॉजी। अब यहाँ पे बायोलॉजी प्रीफरेंस रखनी है नंबर फर्स्ट पे। मानव शरीर के बारे में संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। जैसे विटामिन है, पोषण, संतुलित आहार, विटामिन से क्वेश्चन आना ही आना है भाई, गारंटी दे रहा हूँ। पा, पाचन है, ब्लड सर्कुलेशन वगैरह है, ठीक है, डाइजेशन, ब्लड सर्कुलेशन, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। और हमारा जो पूरा बॉडी है इसके बारे में पूरी आपको अध्ययन होनी चाहिए, कितनी मांसपेशियाँ, हड्डी है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन जो बनते हैं एग्जाम में, ये देख लेना। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से आपको ज़्यादा आसानी इसमें मिल जाएगी, ठीक है। और ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बीपीएससी ये सीजे में बहुत डायरेक्ट पूछता है क्वेश्चन, ठीक है। थोड़ा वनस्पति विज्ञान में इनमें देख सकते हो, जैसे प्रकाश संश्लेषण है, फोटोसिंथेसिस, ये बहुत क्वेश्चन यहाँ से बनता ही बनता है, ठीक है। बाकी इन वाले कुछ छोड़ भी सकते हैं, अनुवांशिकता से बन जाता है या हार्मोन्स एंजाइम वगैरह से, ये इनसे बन सकता है। एक चीज़ यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं तीन से चार, कि भैया वायरस, विषाणु, बैक्टीरिया, ये क्या क्या होता है, प्रोटोजोआ क्या क्या होता है, इनसे कौन कौन सी बीमारियाँ बनती हैं, ठीक है। तो भैया लोगों ये आप लोग तैयार कर लो। और यहाँ से क्या होता है, एक रेवोल्यूशन से भी क्वेश्चन बन जाते हैं इनसे, और किस किस का अध्ययन कौन कौन से उसमें किया जाता है ये भी बनता है, ठीक है। स्टडी ऑफ ब्रांचेस वगैरह जो आती हैं भाई, जैसे पूछ लेते हैं कि एंटोमोलॉजी में क्या होता है, ठीक है, या हार्टिकल्चर में क्या होता है, तो ये कल्चर वाले क्वेश्चन भी आएगा एक, और एक ये लॉजी वाला भी आएगा, ठीक है। तो ये आना ही आना है, सब्जेक्टिव ब्रांचेस की नहीं, ये पूछने ही पूछना है। तो ये कुछ गिने चुने टॉपिक है, इन्हें तैयार कर लो अच्छे से, क्योंकि थर्टी मार्क्स की आपकी जनरल साइंस है, और ये अगर आपने तैयार कर लिया तो मैं गारंटी दे रहा हूँ ट्वेंटी फाइव प्लस आप स्कोर कर लोगे, ट्वेंटी फाइव प्लस, ठीक है। और मेंस में भी बहुत इंपॉर्टेंट आपके आ, काम आएंगे।
अब कुछ इंपॉर्टेंट और चीज़ें मैं बता दे रहा हूँ आपको, जैसे ये गैसेज हैं तो इनके बारे में प्लीज़ ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा कर लें। मानव रोगों से संबंधित विटामिन हैं, विटामिन से संबंधित क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ इन्हें आप अच्छे से करें। और कोई क्वेश्चन है तो कोई क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप मुझे रखें। इसके लिए आप हमारा अभी पेड कोर्सेज भी चल रहा है, जो फटाफट आपको प्रीवियस डेटा सारा मिल जाएगा। टेस्ट सीरीज चल रही है तो उसे ज्वाइन कर सकते हो। पिछहत्तर डबल जीरो ग्यारह जीरो तीन सौ चौदह पर कॉल या व्हाट्सअप करके क्वेरी ले सकते हो, ठीक है। Thank you.